आज हम भोग के लिए ऐसा modak बनाएंगे जिसमें No Mawa है, ना चाशनी लगेगी, ना Milk Powder, ड्राई फ्रूट्स भी नहीं डाला है। बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएंगे और स्वाद इतना अच्छा कि सबको भाएगा। तो एक पैन में मैंने घी ले लिया है ज़रा सा शुद्ध घी, और एक कप मैंने डेसिकेटेड coconut लिया है। यदि आपके पास नारियल है सूखा हुआ तो उसका पीछे का ब्राउन पार्ट निकाल के उसको ग्रेट कर सकते हैं या मिक्सी में चला सकते हैं। इसको करीब तीन से चार मिनट भूनने के बाद हम इसमें चीनी डालेंगे। वन थर्ड कप मैंने चीनी ली है। मिठास आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और उसी नाप से मैंने दूध की ताज़ी मलाई ली है और उसको मिला दिया है। इससे मावे का जैसा फ्लेवर आएगा जब वो पक जाएगा। और फिर अब इसमें थोड़ा सा दूध और डालेंगे, करीब एक कप के आसपास मैंने दूध डाल दिया है। ये दूध पूरा उसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा नारियल में, तो वो ही मावे जैसा लगेगा। और फिर इसको आंच पे तब तक रखना है जब तक वो सारा बाइंड नहीं होने लगे, किनारे छोड़ने लगे। वो देख के समझ में आ जाएगा कि दूध एब्जॉर्ब हो चुका है, गीलापन नहीं रहना चाहिए, तब तक हमें उसको धीमी आंच पे ही भूनना है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा येलो फूड कलर डाला है, केसर से भी डाल सकते हैं, बट केसर का फ्लेवर मुझे इसमें नहीं चाहिए था, coconut का एक ओरिजिनल फ्लेवर आना चाहिए, तो इसलिए मैंने फूड कलर डाला। ये देखिए कितने अच्छे से बाइंड हो गया ना। और इसको थोड़ी देर के लिए अब हम ठंडा जब होने के लिए रख देंगे तो ये टेक्सचर इस तरह से हो जाएगा, जो एकदम बाइंडिंग टेक्सचर रहेगा। बस अब इसको modak के सांचे में भर के और modak बना लेंगे। यदि डेसिकेटेड coconut हैंडी है तो ये modak 10 मिनट में रेडी हो जाता है बनके। तो जब कुछ नहीं समझ में आए तो ये फटाफट से बनने वाले modak हैं और स्वादिष्ट इतने लगते हैं कि पूछिए मत। तो जब भी ये नहीं समझ में आए कि आज किस modak का भोग लगाएं, कन्फ्यूजन है, तो ये सबसे इजी और सबसे टेस्टी ऑप्शन होता है। ये modak मेरे सबसे फेवरेट हैं। अब इसमें चांदी का वर्क लगा देंगे तो दिखने में भी अच्छा लगेगा और चांदी का वर्क हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। तो ये सारे modak रेडी हो गए हैं, अब हम इनका भोग लगा देते हैं। इस गणपति आप इस तरह के modak का एक बार ज़रूर बना के भोग लगाइएगा, बहुत पसंद आएंगे सभी को। आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी और इसी तरह की और रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए।